Welcome students. तो आज हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट थ्योरम करेंगे। देखिए थ्योरम क्या है कि अगर हमारे पास एफ, जो u plus iota v हमारे पास एक एनालिटिक फंक्शन है किसी डोमेन में, and u and v have continuous second order partial derivatives on D, then u and v are harmonic on D. मतलब वो हमसे uh, ये कह रहा है कि अगर हम एक f of x comma y is equal to u of x comma y plus iota v of x comma y, अगर हम ऐसा कोई भी एक फंक्शन लेते हैं तो अगर ये जो फंक्शन है हमारे पास ये गिवन है कि जो ये फंक्शन है वो हमारे पास एनालिटिक है किसी डोमेन डी पे, then जो ये रियल वैल्यूड फंक्शन होंगे हमारे पास you and we, ये दोनों के दोनों क्या होंगे, हार्मोनिक फंक्शन होंगे। तो लास्ट लेक्चर में हमने हार्मोनिक फंक्शन की डेफिनेशन की हुई है, ओके, तो हमको वही प्रूफ करना है। तो हमने अभी ये मान लिया कि जो ये फंक्शन है वो एनालिटिक है इस डोमेन डी पे। अगर वो हमारे पास ये दोनों के दोनों फंक्शन एनालिटिक है उस डोमेन पे, तो यहाँ से u of x comma y और जो ये फंक्शन है वो हमारे पास क्या हो जाएंगे, डिफरेंशिएबल हो जाएंगे किसी डोमेन डी पे। तो अब देखिए डिफरेंशिएबल हो गए तो you and we हमारे पास क्या गिवन है, उनके पास continue second order partial derivatives है ऑन डी पे, वो एग्जिस्ट कर रहे हैं, ओके। तो देखिए यहाँ से हमारे पास अगर वो डिफरेंशिएबल है पूरी की पूरी डोमेन डी पे, तो यहाँ से क्या हो जाएगा कि जो सी आर कंडीशन सेटिस्फाई करेंगे, that is जो you x है हमारे पास वो वी वाई के इक्वल हो जाएगा और जो यू वाई है हमारे पास वो माइनस we x के इक्वल हो जाएगा ऑन डोमेन डी पे, on using C R conditions. तो अब देखिए हमको ये प्रूफ करना है कि जो ये u of x comma y function है वो हमारे पास एक हार्मोनिक फंक्शन है, ठीक है। तो that means हमको ये प्रूफ करना है कि u of x x plus u of y y ये क्या होगा, ज़ीरो होगा। तो अब देखिए you x हमारे पास किसके इक्वल है, तो यहाँ से हम यू का डबल डेरिवेटिव निकालते हैं और हमको गिवन है कि वो कॉन्टीन्यूज़ है, एग्जिस्ट कर रहा है और कॉन्टीन्यूज़ है। तो यहाँ से अगर हम इसको विद रिस्पेक्ट टू एक्स एक डिफरेंशिएबल करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा v of y x, okay. तो सेकेंडली हमको चाहिए you of double Y चाहिए, तो अब you of double Y चाहिए तो हम इस इक्वेशन को फिर से पार्शियल डेरिवेटिव कर देंगे विद रिस्पेक्ट टू वाई। तो यहाँ से you of Y Y हमारे पास आ जाएगा minus of v x y, okay. तो अब हम क्या करेंगे, u of x x plus u of y y इन दोनों को एडअप करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा दिस। और ये जो कॉन्टिन्यूस पार्शियल डेरिवेटिव्स अगर हमारे को गिवन होते हैं तो इसमें जो we x होता है हमारे पास वो एक्स वाई के इक्वल हो जाता है। That means जो हमारा curly square v curly x curly y होगा वो किसके इक्वल हो जाएगा, curly square v curly y curly x. अगर ये इक्वल हो जाएंगे, अगर वो कॉन्टिन्यूस हमारे पास गिवन होते हैं, तो यहाँ से हमारे पास ये ज़ीरो आ जाएगा। ओके, तो that means यहाँ से हमने ये प्रूफ कर दिया कि जो हमारे पास ये u वाला फंक्शन था वो क्या होगा, एक हार्मोनिक फंक्शन होगा। अब हम सिमिलरली ये प्रूफ करते हैं कि जो v of x comma y है वो भी एक हार्मोनिक होगा। That means हमको ये प्रूफ करना है कि v double x plus v double y अब की बार वो हमारे पास क्या हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा। तो देखिए, तो अब की बार हमारे पास जो ये इक्वेशंस पड़ी हैं, हम we x x हमको फाइंड आउट करना है और वी वाई वाई। तो सबसे पहले we x x करते हैं। तो देखिए यहाँ से हमारे पास जो we x है वो माइनस ऑफ you Y के इक्वल है, और विद रिस्पेक्ट टू अगर एक्स हम करेंगे तो ये आ जाएगा हमारे पास, ठीक है। अब उसके बाद हमको वी वाई वाई चाहिए, तो जो वी वाई है हमारे पास वो you x के इक्वल है, और यहाँ से वी का डबल डेरिवेटिव निकालेंगे तो वो you of x Y आ जाएगा। तो अगर हम इन दोनों इक्वेशंस को अब एडअप करते हैं, ओके, तो हमारे पास आ जाएगा minus u y x plus u of x y. अब जो वाई एक्स है हमारे पास वो किसके इक्वल हो जाएगा, minus u of x y x y के, और ये आ गया हमारे पास ज़ीरो। ओके, तो that means हमने ये प्रूफ कर दिया कि अगर f हमारे पास एक एनालिटिक फंक्शन होता है किसी भी डोमेन डी पे और u और v के उसके कॉन्टिन्यूस पार्शियल डेरिवेटिव्स होंगे, तो क्या होगा कि जो u and v होते हैं ना वो दोनों के दोनों क्या होंगे हमारे पास हार्मोनिक फंक्शन बनेंगे ही बनेंगे। That means ये हमारे पास एक नेसेसरी कंडीशन आ गई कि अगर हमारे पास कोई भी फंक्शन एनालिटिक है तो उसके जो पार्शियल डेरिवेटिव जो you and we हैं वो हार्मोनिक होने चाहिए। तो that means अगर हमारे पास कोई इस टाइप का फंक्शन है उसमें you and we हमारे पास उनमें से कोई भी एक जो है मतलब कि वो हार्मोनिक फंक्शन नहीं है, ठीक है, तो यहाँ से हम ये क्लेम कर पाएंगे कि जो फंक्शन है हमारे पास वो एनालिटिक नहीं होगा, ठीक है। तो इस रिज़ल्ट की हेल्प से अब हम ये भी क्लेम कर सकते हैं, हमारे पास एक नया रिज़ल्ट है उन फंक्शंस के लिए जिन फंक्शन जो फंक्शन एनालिटिक नहीं होते, मतलब जो फंक्शन हमारे पास अगर ये फंक्शन हार्मोनिक नहीं है और ये भी हार्मोनिक नहीं है तो वो मेरे पास क्या हो जाएंगे कि एनालिटिक फंक्शन है वो नहीं बन पाएंगे, ठीक है। अभी हम इस पर एक एग्जांपल करते हैं।
तो देखिए इसी पे हमारे पास एक क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन में हमसे वो क्या पूछ रहा है, उसने हमसे ये पूछा है क्या is u of x comma y, ये फंक्शन गिवन है, can be a real part of analytic function. तो उसने हमसे ये पूछा है क्या कभी जो ये फंक्शन है हमारे पास वो किसी भी एनालिटिक फंक्शन का रियल पार्ट हो सकता है। ओके, तो अगर हम सपोज कर भी लें, लेट अस सपोज, अगर हम ये सपोज कर भी लेते हैं कि जो u of x comma y है be a real part of analytic function, कि वो किसी एनालिटिक फंक्शन का अगर रियल पार्ट बन भी जाता है, ठीक है, देखिए ऊपर वाली थ्योरम से अगर वो किसी भी फंक्शन का एनालिटिक फंक्शन का रियल पार्ट होगा तो वहाँ से हमारे पास क्या कंक्लूजन आएगा कि जो u of x comma y है मस्ट बी हार्मोनिक, उसको क्या होना पड़ेगा, हार्मोनिक होना पड़ेगा, ठीक है। तो चेक कर लेते हैं कि क्या ये फंक्शन मेरे पास हार्मोनिक है या नहीं। तो देखिए ये हमारे पास इस तरह से गिवन है, तो यहाँ से अगर हम you x x, uh, you x निकालेंगे तो वो टू एक्स आएगा और यू डबल एक्स निकालेंगे तो उसकी वैल्यू टू आएगी। तो इसका partial derivative with respect to y करेंगे तो वन आएगा और ये निकालेंगे डबल वाई तो वो ज़ीरो आ जाएगा। तो यहाँ से देखिए यू डबल एक्स इसकी जो वैल्यू है हमारे पास वो टू आ रही है, that is ये इक्वल टू ज़ीरो नहीं है, तो that means u of x comma y is not harmonic, ठीक है। बट अगर हमने इसको माना है कि इसका रियल पार्ट है तो इसको हार्मोनिक होना पड़ना, ठीक है। तो that means यहाँ से हमारे पास एक कॉन्ट्राडिक्शन आई, और जो ये कॉन्ट्राडिक्शन है वो किस करके आई है, क्योंकि हमने ये रॉन्ग सपोज कर लिया था कि जो u of x comma y है हमारे पास वो किसे, अ, एनालिटिक फंक्शन का रियल पार्ट बन सकता है, ठीक है। अगर इसी तरह से हमको इस तरह से क्वेश्चन दिया होता कि ये एक फंक्शन है और हमको ये पता करना है कि वो एनालिटिक फंक्शन, अ, किसे, अ, दूसरे वाले का, अ, मतलब कि imaginary part बन सकता है या नहीं बन सकता, ओके। तो इस तरह से आप क्वेश्चन देख सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं, जितना आप करेंगे उतना ही आपको आएंगी चीज़ें, ओके।